हे दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dev gk tricks में। तो दोस्तों हमने यहाँ पर डेली की तरह जो कि देख सकते हैं यहाँ पर हिंदी की क्लास चलाई गई है जो कि आपके टॉपिक वाइज है, हर एक टॉपिक आपके कवर कराए जा रहे हैं, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर डेली की तरह अगर आप लोग कवर करोगे तो पक्का है कि आपका पूरा पूरा हिंदी कंप्लीट हो जाएगा। चाहे आप यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हो, बीएड बीएड एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, यूपी टेट की तैयारी कर रहे हो, बीएड एग्जाम के साथ साथ आपका जैसे वीडियो एग्जाम है, ठीक है, लेखपाल एग्जाम है, सब कुछ कवर हो जाएगा, ठीक है। हर एक एग्जाम के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, नमस्कार सभी को, जय हिंद, गुड इवनिंग, नमस्कार। चलिए गुड इवनिंग, गुड इवनिंग सभी, गुड इवनिंग। चलिए आवाज़ आ रही है? आ रही है? चलिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है कि चौथा व्यक्ति ज़्यादा होशियार है, इस वाक्य में चौथा क्या है? चलिए यहाँ पर जवाब देना है, आपका जवाब क्या हो जाएगा? यूट्यूब पे नोटिफिकेशन नहीं आता है तो इसलिए तो बोला गया है कि भाई आप लोग टेलीग्राम से जुड़ जाइए। टेलीग्राम आपका है Dev gk tricks, ठीक है, Dev gk trick Telegram है, तो टेलीग्राम से जुड़ जाएंगे तो सब नोटिफिकेशन आएंगे, ठीक है। तो इसीलिए कहा जाता है कि अगर कुछ पीडीएफ भी होती है, क्लासें होती हैं, सब आपको मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए बताइएगा कि चौथा व्यक्ति ज़्यादा होशियार है, इस वाक्य में कौन सा आपका यहाँ पर विशेषण है? तो देखो चौथा पूछा गया, चौथा है क्या? तिरसठ नंबर का जवाब दीजिए, तिरसठ वाले क्या हो जाएगा? तो देखो चौथा क्या है, यहाँ पर क्रिया विशेषण तो है नहीं है, यहाँ पर गुण भी नहीं है, तो जो संख्यावाची विशेषण है कौन सा ऑप्शन बनेगा? यहाँ पर आपका सी नंबर संख्यावाची विशेषण हो जाएगा। हमने संख्यावाची विशेषण को भी कई प्रकार से बताया था, क्रमवाच्य बताया था, आवृत्ति भी बताया था, गणना भी बताया था, है ना। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी नंबर आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है यह कुत्ता मेरा है, इस वाक्य में प्रयुक्त विशेषण का प्रकार बताना है कि यह कुत्ता आपको पूछा गया है चौसठ नंबर में क्या हो जाएगा? तो देखो यह और वह, ये हमने बताया था सर्वनाम में, मतलब क्या हो जाएगा? ये सार्वनामिक विशेषण बनेगा। क्या बनेगा? यहाँ पर आंसर आपका हो जाएगा बी नंबर, सार्वनामिक विशेषण, यहाँ पर आंसर राइट हो जाएगा सार्वनामिक विशेषण। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है थोड़ा सा दूध गर्म कर दो, थोड़ा सा दूध गर्म कर दो, इस वाक्य में विशेषण का कौन सा भेद है? चलिए यहाँ पर बताइए आपका आंसर इनमें से क्या हो जाएगा। चलिए थोड़ा सा दूध गर्म कर दो, इसमें से बताइए कौन सा आपका विशेषण है। चलिए भाई वीडियो को लाइक तो कर दीजिए यार, कम से कम चौबीस लोग जुड़े हो, चौबीस लोग जुड़े हो और चौबीस में हर एक बच्चे को हम जानते हैं, हर एक बच्चा हमसे डेली क्लास पढ़ता है। अब इसमें से चौबीस वाले में देख लो, खुद ही आप लोग देख लीजिए कि शर्म की बात है कि नहीं आप लोगों के, आप लोगों के शर्म की बात है कि नहीं बात है, आप खुद बताइए कि अगर हम आपको हर चीज़ फ्री दे रहे हैं, हर चीज़ फ्री दे रहे हैं, तो आप ही बताइए तुम्हारे लोगों के लिए शर्म की बात है कि नहीं है। थोड़ा सा सोचिए, अपने मन से थोड़ा सोचिए। दूसरों की मेहनत अगर नहीं आप लोग समझोगे तो आपको मेहनत कोई नहीं समझेगा। एक बात बता दें, अगर आप दूसरों की मेहनत नहीं समझोगे ना तो आपकी मेहनत कभी भी सक्सेस नहीं हो सकती है, याद रखिएगा इस चीज़ को, ठीक है। और इंसान जो मेहनत करता है वास्तविक वो दूसरे की मेहनत समझता है, लेकिन अगर वास्तविक मेहनत ही नहीं कर रहे होगे तो हमारी मेहनत आप लोगों को समझ नहीं आएगी कभी भी। चलिए देखो थोड़ा सा दूध गर्म कर दो, इस वाक्य में विशेषण का कौन सा भेद है? तो देखो यहाँ पर जो दूध है वो कैसा है, एक प्रकार से मटेरियल नाउन है, और मटेरियल नाउन है तो इसका मतलब हम लोग ये कह सकते हैं कि यहाँ पर परिमाणवाचक होगा, और थोड़ा दिया गया इस कारण से क्या हो जाएगा, अनिश्चित हो जाएगा। तो ऑप्शन क्या बनेगा, डी नंबर, अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका डी नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि वह बहुत मधुर गाता है, इसमें प्राविशेषण शब्द का चयन करना है। कह रहा है वह बहुत मधुर आपसे कह रहा है, तो भाई प्राविशेषण, मधुर क्या है आपका, ये विशेषण है, और मधुर अर्थात विशेषण की विशेषता कौन बता रहा है, बहुत, अर्थात यहाँ पर जो आपका आंसर बनेगा छाछठ नंबर में वो आपका बी हो जाएगा बहुत, है ना, तो आपका हो जाएगा बहुत, जो कि आपका प्राविशेषण बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि बड़ा घर छोटा आदमी नीला वस्त्र। देखो ये क्वेश्चन आपसे हमेशा पूछा जाता है, आर एग्जाम का सबसे फेवरेट क्वेश्चन आपका है, आर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है, याद रखिए, ठीक है। तो देखो यहाँ पर पूछा है विशेष, और विशेष जो विशेषता बताई जा रही हो, अर्थात किसकी विशेषता, घर की विशेषता, आदमी की विशेषता, वस्त्र की विशेषता, तो आपका घर आदमी वस्त्र ये आपका हो जाएगा विशेष। अगर पूछता है विशेषण क्या है, तो बड़ा छोटा और नीला ये क्या हो जाते, तो ये आपके हो जाते विशेषण, है ना। तो आपका जवाब हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया है अनुमान का विशेषण क्या हो जाएगा। चलिए बताइए अनुमान का विशेषण इनमें से क्या होगा अड़सठ नंबर में। तो देखिए भाई अनुमान और अनुमानित कौन सा, डी वाला अनुमानित, इसका आंसर डी हो जाएगा, अनुमानित हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है उत्कर्ष एक कुशाग्र विद्यार्थी, यहाँ पर कुशाग्र कौन सा विशेषण है, तो कुशाग्र मतलब क्या होगा, उसके अंदर ये गुण है, है ना, गुण है आपका, तो ये क्या हो जाएगा आपका जवाब हो जाएगा आपका ए नंबर, ये गुणवाचक विशेषण है। ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पर आपका ए नंबर। देखो आप लोगों विशेषण पर लीजिएगा, वैसे थ्योरी का वीडियो पढ़ा हुआ, अगर आप सर्च करेंगे कि Dev gk tricks विशेषण तो पूरा पूरा आपको निकल के यहाँ पर आ जाएगा। हमने आर एग्जाम में कवर कराया था और उसमें से हमने पूरा बताया था कि जो आपका गुणवाचक विशेषण होती है इसके कई रूप होते हैं, अर्थात गुणवाचक में बहुत चीजें आती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर आपका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि कला का अंतिम और सर्वोच्च ध्येय सौंदर्य है, वाक्य में कितने विशेषण आपसे पूछा है कि कितने विशेषण है सत्तर नंबर में। तो देखिए यहाँ पर दिया गया कला का अंतिम और सर्वोच्च ध्येय सौंदर्य वाक्य में कितने विशेषण है, बताइए यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा। चलिए बताइए इनमें से कौन सा आंसर हो सकता है। तो देखो यहाँ पर चार आ रहा है, लगभग सभी का आ रहा है, चार, चार नहीं होगा भाई, इसका आंसर होगा आपका डी नंबर, यहाँ पर तीन होगा, ठीक है। तो देखो कला का अंतिम, देखो सर्वोच्च दिया गया है, सर्वोच्च दिया गया है, ठीक है। एक सुंदर होता है, सुंदर का हो गया, सौंदर्य हो गया, ठीक है ना। और इसके बाद यहाँ पर कला का अंतिम हो गया, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा डी नंबर, आपका तीन हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि मीरा ने आधा लीटर दूध पी लिया, यहाँ पर आधा लीटर है ना, और आधा लीटर है मतलब क्या कर सकते हैं, परिमाणवाचक, जो कि ऑप्शन क्या बनेगा, सी नंबर आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि कोई बच्चा नहीं खेलेगा, यहाँ पर बताइए क्या हो जाएगा, कोई जो आपका है कोई, और कोई क्या हो जाएगा, सार्वनामिक विशेषण, इसका आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर, सार्वनामिक विशेषण। इसके पहले हमने सर्वनाम वाला टॉपिक आपको कवर कराया था, अगर आपने सर्वनाम नहीं देखा है तो आप लोग सर्वनाम जरूर देखिएगा, क्यों, क्योंकि सर्वनाम और संज्ञा से ही विशेषण की उत्पत्ति आपकी हुई है, ठीक है ना। जो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताएँ वही तो विशेषण होगा ना। तो याद रखिए कि आप लोग इसके पहले वाला जो टॉपिक है आपका सर्वनाम वाला वो जरूर देख लीजिएगा, तभी ये पूरे तरीके से कंफर्म होगा। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर, सार्वनामिक विशेषण। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि वह लड़का छोटा है में वह निम्नलिखित में से किस प्रकार का विशेषण है? तो वह किस प्रकार का विशेषण है? यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो देखो यहाँ पर आपसे दिया गया वह, इसका मतलब है आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा सी नंबर सार्वनामिक विशेषण हो जाएगा, क्योंकि यह और वह क्या होते हैं? निश्चित निश्चित होते हैं और निश्चित क्या हो जाएगा? यहाँ पर सार्वनामिक हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से किस शब्द का विशेषण अव्याकरणिक है? अव्याकरणिक है, यहाँ पर चौहत्तर नंबर आपसे पूछा गया है। तो दिया गया है देखो आपका उत्साह का दिया है, हतोत्साह दिया है, ठीक है, ईर्ष्या का ईर्ष्याल, उपन्यास का औपन्यासिक, अपेक्षा का अपेक्षित, मतलब कह सकते हैं कि इनमें कहीं ना कहीं ये विशेषण बना दिया गया है, इन सब के विशेषण है। तो यहाँ पर जो आपका आंसर है आपका ए नंबर उत्साह का हतोत्साह, ये इसका बनेगा ए नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि वैधव्य एक भाववाचक संज्ञा है जो कि विशेषण से बना है, अर्थात यह वैधव्य क्या है? एक भाववाचक संज्ञा है जो कि विशेषण से बना है। कौन से विशेषण से? तो यहाँ पर आपका विधवा हो जाएगा, इसका आंसर बनेगा ए नंबर आपकी विधवा से बना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि कालिमा एक भाववाचक संज्ञा है जो कि विशेषण से बना है, तो कालिमा यहाँ पर बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा? कालिमा जो बना है ये एक भाववाचक संज्ञा है, ये विशेषण काला से बना है, ठीक है, काला का विशेषण यहाँ पर कालिमा हो जाएगा, ऑप्शन बनेगा आपका यहाँ पर डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि विशेषण के लिंग और वचन किसके अनुसार होते हैं? विशेषण के लिंग और वचन किसके अनुसार होते हैं? तो यहाँ पर विशेष के अनुसार होते हैं, याद रखिए विशेष के अनुसार होते हैं। तो यहाँ पर 77 का ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि दुगुना और दोहरा किस प्रकार के विशेषण है? दुगुना, दोहरा ये कैसे आपके हैं? तो 78 का ऑप्शन क्या हो जाएगा? दुगुना तिगुना है ना, होते ना, दोहरा तेहरा चौरा, मतलब वही दुगुना तिगुना आपके आवृत्ति होते हैं। क्या होते हैं? आवृत्ति होते हैं, याद रखिएगा। और गणना में क्या करते हैं? एक दो तीन चार पांच ऐसे करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा सी नंबर आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए पहला दूसरा जो आपका आता है वो क्रमवाच्य में आएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है दानी, और दानी क्या होता है? गुण होता है, और गुण होता है इसका मतलब क्या हो जाएगा? यहाँ पर भी गुणवाचक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है छोटा निम्नलिखित में से किस प्रकार का विशेषण है? छोटा बड़ा है ना, छोटा बड़ा ये सब क्या होते हैं? आपके गुणवाचक में होते हैं, अर्थात आकृतिवाचक में आते हैं। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? ए नंबर आपका हो जाएगा। देखो हमने बताया था विशेषण की सबसे बड़ी पहचान क्या, कि गुणवाचक विशेषण के बहुत प्रकार होते हैं, दशा बोधक, स्थान बोधक, आवृत्ति बोधक, ठीक है, बहुत होते हैं। तो जब भी कभी कुछ ना आए आपको समझ में और आप एग्जाम हॉल में बैठे हों तो आप तुक्का लगाना चाहें तो आप लोग गुणवाचक में लगा सकते हैं, क्योंकि देखो तुक्का बोल रहे हैं, ऐसा नहीं कि अगर आपको आ ही रहा है तो हम गुणवाचक लगा ही देंगे, नहीं भी आ रहा है तो ठीक है। अगर नहीं आता है और आपको लगाना है तो आप यही लगाइएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से आकाश शब्द से बनने वाला विशेषण इनमें से क्या हो जाएगा? देखो आकाश शब्द से बनने वाला विशेषण, यहाँ पर तो ये संज्ञा हो गई एक प्रकार से, है ना। यहाँ पर पूछा विशेषण, इसका क्या बन सकता है? तो इसका बन जाएगा आकाशी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आकाशी, मतलब ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका बी नंबर। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है निम्नलिखित वाक्य में प्राविशेषण के रूप में किसका प्रयोग किया गया है? प्राविशेषण अभी हमने बताया था जो विशेषण की विशेषता बताता है। यहाँ पर देखो वह बहुत तेज दौड़ता है, तो तेज क्या हो गया? विशेषण, और बहुत जो आपका हो गया वो इसका विशेषण बताया है ना, तेज, बहुत तेज, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा, बहुत जो आपका है वो आपका प्राविशेषण हो जाएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि कौन सा सार्वनामिक विशेषण क्रिया विशेषण का कार्य करता है? क्रिया विशेषण का कार्य करता है, यहाँ पर देखिए कौन सा हो जाएगा, तो ये है आपका कितना इतना, कितना इतना, ये क्या हो जाएगा, एक क्रिया विशेषण का कार्य करेगा। यहाँ पर आंसर आपका ए नंबर आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। जैसे धीरे धीरे होता है, कितना इतना होता है, ठीक है, तो ये आपका आंसर बनेगा, आपका क्रिया विशेषण हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन दिया गया है कि ठीक ठाक किसकी दुरुक्ति है, ठीक ठाक किसकी दुरुक्ति आपकी है, यहाँ पर चौरासी नंबर में, तो ये होता है विशेषण की है, किसकी है, तो विशेषण का। यहाँ पर आंसर क्या होगा, सी नंबर हो जाएगा, ठीक ठाक किसकी दुरुक्ति है, तो आपकी विशेषण की है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से गुणवाचक विशेषण आपका कौन सा है, गुणवाचक विशेषण यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो देखो यहाँ पर दुगना ये तो संख्यावाची में हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जो ऑप्शन आपका ए नंबर प्राचीन, प्राचीन जो आपका है ये गुणवाचक विशेषण में आपका आ जाएगा, अर्थात ये समय बोधक की बात कर रहा है, तो आंसर बनेगा ए नंबर आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, सर्वनाम का पद परिचय देते समय क्या बताना जरूरी नहीं होता है? सर्वनाम का पद परिचय देते हुए, है ना, या देते समय क्या जरूरी नहीं होता है? तो देखो यहाँ पर आप बताइए, सर्वनाम के भेद बता दीजिए, सर्वनाम का पद बता दीजिए, लिंग वचन बता दीजिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पर विशेषण पद बताना जरूरी नहीं होता है, याद रखिए इसका आंसर बनेगा डी नंबर हो जाएगा, ठीक है। सर्वनाम के भेद, सर्वनाम का पद, लिंग और वचन ये जरूरी है, लेकिन यहाँ पर याद रखिए विशेषण पद बताना जरूरी नहीं है जब हम लोग सर्वनाम का परिचय देते हैं तब, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है कि आसमान में काले बादल छाए हैं, वाक्य में विशेष पद आपको बताना है। यहाँ पर सत्तासी ऑप्शन में से क्या हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आपका आंसर क्या हो सकता है, इस वाले क्वेश्चन में आपका जवाब इनमें से क्या हो जाएगा। चलिए क्या बनेगा आपका, बादल आसमान बनेगा, काले बनेंगे, बादल बनेंगे, ये आपका छाया हो जाएगा। पूछा क्या गया है, विशेष से पूछा गया है, तो विशेष से बी नंबर कैसे हो सकता है भाई, आप ही सोचिए। जो लोग बी नंबर दे रहे हैं तो आप ही बताइए, जो काला गोरा ये क्या होता है, गुण होता है, गुण मतलब होता है विशेषण होता है, तो ये यहाँ पर क्या हो गया, विशेषण हो गया है। अब यहाँ पर देखो काले बादल, और बादल पर फोकस हो रहा है ना, इस पर भी तो देखो यहाँ पर काले बादल, तो काला क्या है यहाँ पर विशेषण है, और विशेष क्या है, बादल है, तो हम कहेंगे इन्हें फोकस किस पर हुआ है, तो बादल पर ही तो हुआ है, आसमान पर थोड़ा हुआ है, ये फोकस हुआ है बादल पर। तो यहाँ पर जो आपका होगा ऑप्शन सी हो जाएगा, बादल हो जाएंगे, यहाँ पर विशेष हो जाएंगे, ठीक है ना, क्लियर हो गया है। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है कि शब्द पुराना, अब देखो पुराना आपसे दिया है तो आप कहेंगे पुराना क्या है, ये गुणवाचक हो जाएगा, पुराना नया वगैरह वगैरह, ये क्या हो जाएगा आपका, गुणवाचक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है बहुत, यहाँ पर देखो दिया गया बहुत हिंदी व्याकरण के अनुसार व्याकरण के विशेषण के भेदों की किस श्रेणी में आता है, तो ये बताइए बहुत या कम, है ना, कम ज्यादा बहुत, ये जब होते हैं वो आपके किस में होंगे, परिमाण में होंगे कि नहीं होंगे भाई, कम ज्यादा ये जो होते हैं परिमाण में होते हैं, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, बी नंबर आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि शब्द ठंडा हिंदी व्याकरण के अनुसार विशेषण के भेदों की किस श्रेणी में आएगा, ठंडा गर्म, ठंडा है गर्म है, ये सब किस में आएगा, गुण में ही तो आएगा ना, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी नंबर आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि शब्द उसका हिंदी व्याकरण के अनुसार विशेषण के भेदों की किस श्रेणी में आता है उसका, ये उसका जो आपका आएगा ये किसके आएगा? तो देखो यहाँ पर आएगा सर्वनाम में आएगा, बिल्कुल सही है, ये सर्वनाम के प्रकार में आता है, अर्थात ये सार्वनामिक विशेषण आपका हो जाएगा, ऑप्शन में आपका डी नंबर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से धर्म शब्द से बनने वाला विशेषण क्या होगा? धर्म से विशेषण बताइए क्या बन सकता है? तो धर्म से बन जाएगा धार्मिक, क्या हो जाएगा? धर्म से बन जाएगा धार्मिक, जो कि ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पर आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, वह बहुत मधुर गाता है, इसमें प्राविशेषण शब्द का चयन करिए। वह बहुत मधुर गाता है प्राविशेषण, तो मधुर क्या है? इसका गुण है, अर्थात ये विशेषण है, और विशेषण की विशेषता कौन बता रहा है? बहुत बता रहा है, अर्थात क्या जय बन जाएगा? बी नंबर बहुत आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि विशेषण शब्द जिस संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाते हैं उसे क्या कहते हैं? विशेषण शब्द जिस संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उसे क्या कहते हैं? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिएगा, इसे क्या कहेंगे? कह रहा है विशेषण शब्द जिस संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बतलाते हैं उसे कहते हैं विशेष। यहाँ पर नोट करिएगा, यहाँ पर आंसर आपका बनेगा ए नंबर हो जाएगा, विशेष कहा जाता है, है ना। और अगर ये पूछे कि संज्ञा सर्वनाम के स्थान पर बोले या लिखे जाते हैं, ठीक है, तब हम लोग विशेषण कहते हैं। तो यहाँ पर आंसर बनेगा ए नंबर हो जाएगा कि जिस संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं तो आपका विशेष या शब्द बनेगा। अगला क्वेश्चन इसे अभी मिलेगा ऐसा ही कि महान का उत्तरा अवस्था पूछा गया है। देखो यहाँ पर महान का उत्तरा पूछा गया था, फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो फर्स्ट सेकंड थर्ड मतलब यहाँ पर सेकंड स्टेज पूछी गई है। महान का उत्तरावस्था क्या हो जाएगा? तो महान, महानतर, महानतम। तो महानतर, तर मतलब कहाँ पर है? जो पंचानवे का ऑप्शन भी है महानतर हो जाएगा, ये सेकंड स्टेज है। महानतम जो आपका है वो थर्ड स्टेज है, ठीक है ना। और महान जो आपका है वो आपका फर्स्ट स्टेज है, ठीक है। मतलब बोल सकते हैं कि तीन भागों में डिवाइड करते हैं जो विशेषण के आपके प्रकार में, मतलब विशेषण की जो आपकी अवस्था होती है तो तीन अवस्था होती है, ठीक है। एक आपका हो गया प्राथमिक अवस्था, ठीक है, या मूलावस्था कहते हैं, एक होती है उत्तरावस्था, एक होती है उत्तमावस्था। तो इनमें से आपका पूछा गया था उत्तरा, तो ऑप्शन बनेगा बी नंबर महानतर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है प्राचीन शब्द विशेषण के किस भाग में, तो प्राचीन क्या है? गुण है, और गुण है तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए नंबर आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि गुरु का उत्तमा अवस्था बताइए क्या हो जाएगा? उत्तमा अवस्था, थर्ड फॉर्म बताइए यहाँ पर। तो देखिए भाई गुरु का हो जाएगा गुरुत्तम हो जाएगा, क्या कौन सा बनेगा? यहाँ पर देखिए गुरु का जो आपका थर्ड स्टेज में बनेगा वो कौन सा बनेगा? डी नंबर बनेगा या बी नंबर बनेगा? तो काफी लोग डी भी दे रहे हैं और काफी लोग बी भी दे रहे हैं, है ना। देखो कुछ लोगों ने अभी डी दिया था, यहाँ पर कह रहे हैं गुरुत्तम, तो गुरुत्तम तम क्या दो बार करो क्या भाई ये बताइए, गुरुतम और फिर तम जोड़ देंगे क्या, एक्स्ट्रा क्यों जोड़िए? यहाँ पर ये वाला बताइए, ऑप्शन बने आपका बी नंबर है, यहाँ पर गुरु का उत्तम अवस्था हो जाएगा गुरुतम, जो कोई ऑप्शन बना है बी नंबर आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है अभ्यास का विशेषण रूप आपको बताना है, अभ्यास का विशेषण इनमें से क्या हो जाएगा। चलिए विशेषण बताना है जो घुमाया गया हो इससे रिलेटेड, मतलब जो आपका दिया गया है अभ्यासी, क्या अभ्यासी जो आपका दिया है ये इसका क्या है आपका विशेषण है, ऑप्शन बने आपका ए नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि कुछ लोग इधर ही आ रहे हैं, वाक्य में रेखांकित अंश में पूछा है विशेषण, अर्थात यहाँ पर देखो दिया गया है कुछ लोग, तो निश्चित तो आपके है नहीं है, लोगों को आप लोग गिन सकते हैं, अर्थात गिन सकते हैं, इसका मतलब संख्यावाची, और कुछ जो आपका है वो अनिश्चित है, मतलब ये कह सकते हैं कि आंसर हो जाएगा अनिश्चित संख्यावाची विशेषण आपका आंसर राइट हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ रहा होगा ना हर एक पॉइंट। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, यह यह दृश्य बहुत सुंदर है, मैं बहुत कौन सा विशेषण है? तो ये बताइए जो बहुत है ये कैसा आपका विशेषण है? यहाँ नंबर तो कह सकते हैं ये प्राविशेषण हो जाएगा। क्यों? क्योंकि सुंदर जो आपका है विशेषण है, बहुत ये हो जाएगा प्राविशेषण, तो आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निशा का विशेषण बहुत पूछा गया है, आईएमपी पॉइंट है, नोट करिएगा। निशा का विशेषण क्या होता है यहाँ पर? चलिए 101 नंबर यहाँ पर होता है नैस होता है। क्या? निशा का विशेषण नैस बनता है, इसका ऑप्शन बनेगा बी नंबर, नैस हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, जलीय का विशेष रूप क्या हो जाएगा? जलीय का विशेष रूप क्या होता है? यहाँ पर 102 बताना है। ठीक है, जलीय यहाँ पर क्या है? विशेषण है। जलीय क्या है? ये आपका विशेषण है। पूछा गया है इसका विशेष, तो आप विशेष क्या बताएंगे? यहाँ पर बताएंगे जल। ठीक है, जल का ये विशेषण बना है जलीय, तो ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि काफी में कौन सा विशेषण है? काफी में कौन सा विशेषण है? तो काफी कम ज्यादा, जैसे बोलते हैं ना कम ज्यादा, ये काफी और अधिक, वही आपका है। अर्थात यहां पर आप लोग बताइए क्या आंसर आपका हो सकता है। तो यहाँ पर देखो आपका हो जाएगा काफी या कम ज्यादा, मतलब अनिश्चित होगा और क्या होगा? परिमाण होगा। तो यहाँ पर आंसर बनेगा आपका डी नंबर है, अनिश्चित परिमाणवाचक यहाँ पर विशेषण, जो कि ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर हो जाएगा। ठीक है, चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन दिया है भौम का विशेष क्या होता है? देखो भौम जो आपका है ऑलरेडी क्या है? विशेषण है, इसका पूछा है विशेष, तो इसका विशेष क्या हो जाएगा यहाँ पर? इसका विशेष जो आपका बनेगा वो हो जाएगा आपका भूमि, अर्थात ये भूमि का ये विशेषण बन गया है भौम। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि जैसा काम वैसा दाम में जैसा किस व्याकरण कोटि का है? तो देखो जैसा काम वैसा दाम, तो जैसा है क्या? जैसा जो आपका है एक विशेषण ही तो आपका हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? ये विशेषण ही तो आपका हो जाएगा। तो ऑप्शन क्या बनेगा? यहाँ पर बन जाएगा बी नंबर राइट हो जाएगा, बी नंबर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपसे दिया गया है, वह आदमी जो कल आपके घर आया था बहुत बड़ा ठग है, बहुत बड़ा ठग है। इसमें पूछा है उपयुक्त वाक्य में कितने विशेषण है, कितने विशेषण है। तो देखो वह आदमी जो कल आपके घर आया था वह बहुत, वह बहुत बड़ा ठग है, है ना। तो देखो विशेषण पूछा है तो कितने हो गए यहाँ पर? चार विशेषण आपको हो गए। कितने? चार, क्योंकि ये भी क्या है आपका सार्वनामिक विशेषण है, सार्वनामिक विशेषण है, सार्वनामिक विशेषण है। ठीक है, बहुत क्या हो जाएगा? ये आपका प्राविशेषण हो जाएगा। बड़ा जो आपका है क्या हो जाएगा? आपका विशेषण हो जाएगा। मतलब आपके आंसर क्या हो जाएंगे यहाँ पर? आंसर बनेंगे कि चार इसमें क्या है आपके विशेषण, याद रखिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन दिया गया है कि दुष्चरित व्यक्ति के संबंध नहीं रखना चाहिए, दुष्चरित व्यक्ति से संबंध नहीं रखना चाहिए। इस वाक्य में दुष्चरित शब्द व्याकरण की दृष्टि से किस संवर्ग में आएगा? अभी बताइए दुष्चरित जो आपका है यह है क्या, उसके अंदर की क्वालिटी है, अर्थात क्वालिटी मतलब यहाँ पर कह सकते हैं कि ये आपका विशेषण, आपका आंसर राइट हो जाएगा सी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि उसका लड़का लंबा है में विशेषण का चयन करना है। तो ये भाई विशेषण क्या हो जाएगा? लंबा, है ना, लंबा, मोटा, पतला, ठेंगा, वेंगा, ये जो आपके क्या होंगे, यही तो गुण बनेगा। मतलब यहाँ पर जो विशेषण है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर, लंबा जो आपका है ये आपका विशेषण हो जाएगा। ठीक है ना, क्लियर है। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि प्रयोग के आधार पर पांडु शब्द आपका होगा।
चलिए बताइएगा, प्रयोग के आधार पर पांडु शब्द जो आपका है एक ऐसा शब्द है पांडु। तो पांडु की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आंसर क्या हो सकता है? केवल विशेषण है, केवल विशेष है, विशेष और विशेषण दोनों है। देखो पांडु एक राजा हुआ करते थे, आपको पता होगा पांडु एक राजा थे, है ना। और एक पांडु मतलब पांच हो गए, मतलब यहाँ पर ये विशेष भी हो जाएगा और आपके विशेषण भी हो सकता है, मतलब आपका संख्यावाची भी है और एक राजा की बात भी कह रहा है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा आपका, दोनों कहा जा सकता है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पर चतुर विद्यार्थी से प्रश्न पूछो, वाक्य में विशेषण पूछा है। अब आप बताइए कौन सा आपका यहाँ पर विशेषण है? तो भाई चतुर है ना, चतुर तो गुण है ना, यहाँ पर गुण जो है वो चतुर है, अर्थात यहाँ पर आंसर क्या होगा? सी नंबर, चतुर आपका आंसर राइट हो जाएगा सी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि आठ बड़े चोर पकड़े गए थे, पुलिस की लापरवाही से आधे चोर भाग गए, वाक्य में किन शब्दों में विशेषण विशेष संबंध नहीं है? नहीं है आपसे ये पूछ लिया है, तो थोड़ा सा सोचिए और समझिए। बड़े चोर, बड़े, बड़ा क्या हो गया? विशेषण, चोर विशेषण। आधे ये आपका विशेषण, चोर आपका विशेषण। आठ यहाँ पर विशेषण, बड़े चोर यहाँ पर क्या हो गया? विशेष। लेकिन पुलिस की लापरवाही यहाँ पर जो ऑप्शन है कौन सा? बी नंबर है, यहाँ पर विशेष विशेषण का संबंध यहाँ पर नहीं है, ऑप्शन आपके सी नंबर में हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा विशेषण है? निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा विशेषण है आपसे पूछा गया है। तो क्रोधी है, कंटक है, चुनौती है और आपका राही है। अब आप ही बताइए कि यहाँ पर जो विशेषण है वो कौन सा? क्रोधी है ना, जैसे क्रोध होता है क्रोध, तो क्रोध का विशेषण क्या हो जाएगा? क्रोधी हो जाएगा, मतलब ऑप्शन क्या बनेगा? ए नंबर आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि लाखों लोगों ने इसे महसूस किया, वाक्य में विशेषण आपका क्या है? लाखों लोगों ने इसे महसूस किया, वाक्य में विशेषण है क्या? यहाँ पर 113 नंबर में तो देखो यहाँ पर विशेषण है जो कि एक संख्या दे रहा है लाखों, लाखों ही क्या हो जाएगा यहाँ पर संख्या, जो कि ऑप्शन क्या बनेगा? सी नंबर आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि विशेष वह शब्द होता है, विशेष वह शब्द होता है, भाई क्या होता है? विशेष की परिभाषा आपसे दिया गया है और विशेष की परिभाषा हो जाएगा कि जिस शब्द की विशेषता बताई जाती है, जिस शब्द की विशेषता बताई जाती है उसे ही हम लोग विशेष कहते हैं। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए नंबर आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि मोहन एक अच्छा विद्यार्थी है, वाक्य में विशेष से आपको बताना है, तो बताइए विशेष से क्या हो जाएगा? मोहन एक अच्छा विद्यार्थी है, वाक्य में विशेष इनमें बताइए क्या हो जाएगा। चलिए पंद्रह का जवाब देखते हैं कितने लोग सही देंगे। चलिए काफी लोग जवाब दे रहे हैं ए नंबर, कुछ लोग जवाब दे रहे हैं स्टूडेंट, मतलब आपका यहाँ पर आपका डी नंबर। अच्छा ठीक है, अगर हम बात करें मोहन तो यहाँ पर दे दिया गया है, लेकिन क्या बात मोहन की की गई है क्या? क्या बात मोहन की की गई है क्या? यहाँ पर विद्यार्थी लगा दिया है, अर्थात मोहन का जो जीवन है वो विद्यार्थी जीवन है और फोकस किया गया है किस पर? उसके स्टूडेंट लाइफ पर किया गया है। तो यहाँ पर जो विशेष हो रहा है वो विद्यार्थी हो रही है, इसी की तो बात हो रही है। अर्थात यहाँ पर जो विद्यार्थी है ये क्या हो जाएगा? विशेष, और अच्छा जो आपका है ये हो गया विशेषण। तो इसका मतलब है कि ये विशेष है और ये इसका विशेषण बनेगा। तो याद रखिएगा कि यहाँ पर जब इसका फोकस होता है तो इसके अनुसार आपका विशेष हो जाएगा कौन सा? यहाँ पर आंसर बनेगा विद्यार्थी, जो कि ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा। ठीक है ना, यहाँ पर बनेगा आपका विद्यार्थी बनेगा, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए यहाँ पर ये सर्वनाम के, ये जो आपका मोहन हो गया, ये एक प्रकार के सार्वनामिक में पहुँच जाएगा, ठीक है। ये एक प्रकार के संज्ञा बोलते हैं ना, संज्ञा हो गया, संज्ञा या सर्वनाम, तो इसकी बात करेंगे यहाँ पर। लेकिन यहाँ पर जो विद्यार्थी है तो विद्यार्थी जीवन पर इस पर फोकस किया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहा आपसे एक वाक्य में विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है, विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है, यहाँ पर देखते हैं क्या हो जाएगा। चलिए यहाँ पर 116 नंबर में तो कह रहा आपसे एक वाक्य में विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है 16 नंबर में, तो कह रहा है वह विद्यार्थी है, वह लड़का विद्यार्थी है, तो देखो वह जो आपका है यहाँ पर वह लड़का विद्यार्थी है, वह प्रबुद्ध विद्यार्थी है, वह परिश्रमी भी आपका है। तो यहाँ पर देखिए इनमें से सबसे सिंपल कौन सा है, ए वाला आपको लग रहा है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए नंबर आपका राइट हो जाएगा, वह विद्यार्थी है, ठीक है। चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है कि एक विशेषण शब्द आपका नहीं है, यहाँ पर एक विशेषण कौन सा नहीं है, 117 नंबर में विशेषण कौन सा आपका नहीं है, तो यहाँ पर देखिए आपका जो लजीला है, लाडला है, लापता है, ये तो है, लेकिन जो लांछन है, लांछन ये विशेषण आपका नहीं है, ठीक है। चलिए इसका आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि युद्ध देखकर अशोक का कठोर हृदय मोम जैसा पिघल गया, वाक्य में विशेष से आपको बताना है, यहाँ पर विशेष से क्या हो जाएगा 18 नंबर में। तो ये बताइए कि भाई आप ही बताइए जो मोम जैसा पिघला है वो क्या पिघला है, ये कह रहा है युद्ध देखकर अशोक का कठोर हृदय, तो कठोर यहाँ पर हृदय है, तो हृदय तो मोम जैसा पिघला है कि नहीं, कि यहाँ पर अशोक पिघल गया है, तो यहाँ पर पिघला क्या है, मोम जैसा हृदय है, इसका मतलब जो आपका हृदय है, हृदय ये पिघला है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी नंबर आपका राइट हो जाएगा, ठीक है ना। कुछ लोग अशोक अभी भी दे रहे हैं, आप ही बताइए कठोर हृदय, हृदय की बात हो रही है, फोकस किस पर हो रहा है ये देखा करिए कि फोकस कहां पर हो रहा है, हृदय पर फोकस हुआ है, ना कि यहाँ पर अशोक पर फोकस हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा सी नंबर हृदय हो जाएगा, ठीक है। चलिए मतलब कुछ लोगों को अभी भी यहाँ पर पूरी तरीके से जानकारी नहीं है, तो आप लोग थ्योरी जरूर देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है, पूरी थ्योरी देखिएगा। चलिए यहाँ पर आपसे कह रहा है, यहाँ पर दिया है निम्नलिखित शब्दों में से एक विशेष है। अच्छा अशोक क्या है, तो अशोक संज्ञा का भी तो कार्य करेगा, अशोक आपके सर्वनाम का भी तो कार्य करेगा, ठीक है। और जब डायरेक्ट आपको विशेष दिया है तो विशेष पर फोकस करेंगे, तो तभी कहते हैं संज्ञा सर्वनाम कंप्लीट हो तब आप लोग विशेषण पढ़िए, बड़ी तरीके से आराम से आपको जानकारी हो जाएगी, ठीक है। चलिए कह रहे हैं निम्नलिखित शब्दों में से एक विशेषण नहीं है, यहाँ पर एक सौ उन्नीस नंबर में, तो कौन सा विशेषण आपका नहीं है, यहाँ पर देखिए श्रव्य है, सर्व है, भव्य है, लेकिन जो गर्व है, गर्व गर्व ही होता है, क्या गर्व गर्व ही होता है, याद रखिए ये एक प्रकार से देखा जाए विशेष से है, तो यहाँ पर आंसर आपका सी नंबर आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है इंद्री का विशेषण, इंद्री का विशेषण होता है क्या, यहाँ पर इंद्री हो, होता है, कौन सा, यहाँ पर डी हो जाएगा, इंद्री का विशेषण इंद्री होता है, जो कि ऑप्शन दिया गया है यहाँ पर आपका डी नंबर। अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर दिया है निम्नलिखित में से एक विशेषण शब्द आपका नहीं है, यहाँ पर एक सौ इक्कीस नंबर में, तो कौन सा हो जाएगा, चलिए कह रहा है बहुरूपिया, बातूनी, बादामी और बांका। मतलब भाई यहाँ पर देखा जाए तो आपको लग रहा है डी नंबर, लेकिन याद रखिए चारों शब्द ही यहाँ पर क्या है आपके विशेषण है। याद रखिए यहाँ पर जो चारों शब्द हैं वो आपके कैसे हैं, आपके यहाँ पर विशेषण है। फिर भी अगर एग्जाम में आपका आता है तब आप यहाँ पर बांका बोलेंगे कि बांका जो आपका है वो विशेषण शब्द आपका नहीं है, लेकिन याद रखिए यहाँ पर चारों शब्द ही क्या है आपकी ये विशेषण है। नोट कर लीजिएगा, इस क्वेश्चन में आप लोग चारों ही बताइएगा, ठीक है। अगर एग्जाम में आता है तो ऐसे अगर ऑप्शन आता है तो अगर देता है चारों तो इस प्रकार से, ठीक है। वैसे अगर आपको ऑप्शन लगाना है तो लगा सकते हैं, ठीक है। इसके चारों ही ऑप्शन विशेषण ही हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहा है भक्ति की करुण पुकार सुनकर भक्त वत्सल्य भगवान दयार्य हो उठे, वाक्य में प्रयुक्त विशेष्यों की दृष्टि से कौन सा युग्म आपका शुद्ध दिया गया है। मतलब यहाँ दिया गया है कि विशेष्यों की दृष्टि से कौन सा युग्म आपका शुद्ध दिया गया है। तो देखिए शुद्ध की अगर हम बात करते हैं 122 नंबर में, तो देखो यहाँ पर कह रहा है शुद्ध युग्म आपका दिया है। तो भगवान भक्ति की करुण पुकार, भक्ति की भक्त और भगवान ये तो है नहीं है, करुण और धार ये तो विशेषण है, ये भी विशेषण है, भक्त वत्सल्य और आपका भगवान दिया गया है। फिर इसके बाद पुकार और भगवान, यहाँ पर जो ऑप्शन है आपका कौन सा हो सकता है, विशेषणों की दृष्टि से युग्म आपका शुद्ध दिया गया है। तो यहाँ पर 122 का ऑप्शन डी वाला देखिए, पुकार और आपका भगवान, ठीक है, क्योंकि वत्स होता है, क्या होता है, वत्स होता है, वत्स बनता है, और वत्स का दे दिया है वत्सल, इसका मतलब ये विशेषण हो गया, ये यहाँ पर आपका विशेषण हो गया, तो ये विशेषण है और आपका विशेष है। पूछा गया है कि विशेषियों की दृष्टि से, तो विशेष यहाँ पर पुकार है और विशेष यहाँ पर भगवान है, ठीक है, इस कारण से ऑप्शन क्या होगा, डी नंबर आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपसे दिया है कि भोले बालक ने क्रूर डाकू के कठोर हृदय में कोमल भावना जगा दी, वाक्य में कितने विशेष से हैं। अब यहाँ पर जवाब दीजिए, आपका आंसर इनमें से क्या हो जाएगा। अच्छा, कुछ लोगों को लगता है कि नहीं विशेषण विशेष इतना सरल होता है, इतना सरल नहीं होता है, बहुत सरल भी होता है, पढ़ने वाले के लिए सब चीज़ सरल होती है। देखिए यहाँ पर दिया है विशेष दिया गया है, ठीक है। अब विशेष बताइए कितने विशेष आपके दिए हैं, तो यहाँ पर देखो दिया गया भोले बालक, ठीक है, क्रूर डाकू, कठोर हृदय, कोमल भावना, ठीक है। तो यहाँ पर देखो कितने आपके बन गए, एक दो तीन चार, कितना बन गया 130 का ऑप्शन क्या हो जाएगा, चार जो आपके हैं वो आपके विशेष हैं, ठीक है। बालक हो गया, डाकू हो गया, हृदय हो गया और भावना, ये हो गया आपके विशेष हो गया। शेष जो बचे हैं वो आपके क्या हो गए, वो आपके हो गए क्या, आपके विशेषण हो जाएंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से एक विशेषण शब्द आपका नहीं है, निम्नलिखित में से एक विशेषण शब्द आपका नहीं है 124 नंबर में। तो देखिए 124 की अगर हम बात करते हैं तो आपका दिया है आपका वरद, कहीं ना कहीं घुमाया गया है, वरदाय घुमाया गया है, वर्डी घुमाया गया है, तो आंसर क्या बनेगा, ए नंबर आपका हो जाएगा वरदान। ये विशेषण नहीं है, ये एक सिंपल सा वर्ण है, अर्थात विशेष से है। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है कि निम्नलिखित विकल्पों में से उस विकल्प को चयन करें जो पक्ष के भेद का सही विकल्प आपको दिया गया हो। दीपा लगातार पढ़ाई करती थी इसलिए कक्षा में प्रथम आई। अब आप बताइए कि यहाँ पर आपका कौन सा आपका हो जाएगा।
कह रहा आपसे कि दीपा लगातार पढ़ाई करती थी इसलिए कक्षा में प्रथम आई। तो यहाँ पर आंसर क्या हो सकता है? तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? यहाँ पर अभ्यास होगा। इसका आंसर होता है ए नंबर हो जाएगा, अभ्यास बोधक हो जाएगा। तो याद रखिए यहाँ पर आंसर आपको लगाना है क्या? अभ्यास बोधक करना है, क्योंकि पढ़ाई क्या की जाती है? अभ्यास किया जाता है। पढ़ाई का क्या अभ्यास होता है? जो चीज आपने पढ़ा है उसका रिवीजन करिए, रिवीजन मतलब अभ्यास हो गया। तो इसका आंसर लगाना है ए नंबर आपका हो जाएगा, ठीक है। तभी आप सब लोगों से कहते हैं कि अगर आप लोग रिवीजन करते रहोगे लगातार तो अभी यहाँ पर कह सकते हैं कि अपना स्थान ला सकते हो। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि जब कर्ता एक क्रिया समाप्त कर उसी क्षण दूसरी क्रिया में प्रवृत्त हो जाता है तो पहली क्रिया क्या कहलाती है? मतलब एक जब कर्ता एक क्रिया समाप्त कर उसी क्षण दूसरी क्रिया में प्रवृत्त अर्थात लग जाता है तो पहली क्रिया क्या कहलाती है? तो ये क्रिया कहलाती है पूर्वकालिक क्रिया कहलाती है। क्या कहलाती है? पूर्वकालिक क्रिया। जैसे कि राम अभी आया और खाना खाने लगा, तो राम अभी आया तो ये क्रिया हो गई थी और खाना खाने लगा, तो इसके पहले वाली क्रिया क्या होगी? पूर्वकालिक क्रिया होगी। तो ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पर आपका बी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है कि अब अब आप चल सकते हैं, वाक्य में कौन सी वृत्ति है? चलिए अब आप चल सकते हैं, वाक्य में वृत्ति पूछा गया है, आपका जवाब इनमें से क्या हो जाएगा? तो देखो यहाँ पर अब आप चल सकते हैं, आपके अंदर क्या हो गया, सामर्थ्य आ गई है, मतलब आपके अंदर क्या सामर्थ्य हो गई, ऊर्जा आ चुकी है, अब आप चल सकते हैं, ठीक है। ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी नंबर आपका हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा सामर्थ्य सूचक है, क्या सामर्थ्य हो जाएगा, ऑप्शन मैंने आपका बी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प आपके दिए गए हैं, उस विकल्प का चयन करें जो क्रिया के भेद वाला सही विकल्प है। बातें कम करिए, क्योंकि अगर बातें करोगे तो ये टॉपिक आपका उड़ जाएगा खोपड़ी से, बाउंस हो जाएगा, पता भी नहीं चलेगा कि बॉल आई थी कि नहीं आई है, नहीं आई है, इतनी दूर से बाउंस होगा। इसलिए बातें मत करिएगा, ध्यान से सुनिए हर एक क्वेश्चन को, ये टॉपिक इतनी आसानी से समझ में नहीं आएगा, एक एक पॉइंट आपको समझना पड़ेगा, याद रखिएगा। चलिए तो देखिए यहाँ पर दिया है कि उस विकल्प को चयन करना है जो क्रिया के भेद वाला सही विकल्प है, ठीक है। चलिए तो देखो यहाँ पर दिया दीपा ने गाय को चारा खिलाया, दीपा ने गाय को चारा खिलाया। अब आप बताइए यहाँ पर कौन सा भेद आपका हो सकता है, ठीक है। चलिए तो देखो फोर का ऑप्शन यहाँ पर आपका बनेगा कौन सा, तो कह रहा है दीपा ने गाय को चारा खिलाया, ठीक है, चारा खिलाया। यहाँ पर देखो आपका गाय है, एक कर्म यहाँ पर है और एक कर्म यहाँ पर है आपका ये दिया गया है। क्यों? क्योंकि नाम धातु तो बन नहीं सकता है, ठीक है ना, प्रेरणा तो दी नहीं जा सकती है, कृदंत यहाँ पर क्रिया तो आपकी है नहीं, कुल मिला के देखा जाए क्रिया सिर्फ होती, यहाँ पर कर्म भी है। तो यहाँ पर क्या होगा कि यहाँ पर गाय जो आपकी वो भी क्या है, एक प्रकार का कर्म हो गया, चारा भी क्या हो गया, कर्म हो गया। तो यहाँ पर द्विकर्मक क्रिया है, याद रखिए इसका ऑप्शन बनेगा डी, यहाँ पर द्विकर्मक क्रिया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है और पसंद अगर आपको आ रहा है, अगर थोड़ा भी समझ में आए तो वीडियो को लाइक करके सपोर्ट जरूर करिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प दिए गए हैं, सही वृत्ति आपको पहचानना है कि यदि सारा सामान मिल जाए तो भोजन अच्छा बनेगा। बिल्कुल सही बात है कि यदि आ, सारा सामान मिल जाए तो भोजन अच्छा बनेगा ये आपसे पूछा गया है। ये संभावना नहीं है कि ये संभावना है कि बनेगा। अगर आप मिस्त्री हैं तो आप अच्छा खाना बनाएंगे ही बनाएंगे, अगर आप मिस्त्री हैं सभी कुछ मिल जाए तो आप बनाएंगे। ये संभावना नहीं होती कि बनेगा, ऐसा नहीं बनेगा ही हंड्रेड परसेंट। तो ये आपका संभावना नहीं है। यहाँ पर होगा संकेत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर मिला है क्या आपका तो बना है। क्यों? क्योंकि ना अभी बनाया है ना अभी बना हुआ है, इस कारण से संकेत अगर मिल जाएगा तो हंड्रेड परसेंट ये है कि बन सकता है, तो संकेत यहाँ पर लगाएंगे। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, यहां पर सी नंबर आपका हो जाएगा। ठीक है, चलिए नोट करते जाइए क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प दिए हैं, उस विकल्प को चयन करिएगा जो सही विकल्प हो कि अब सीता चलने लगी है। क्या अब सीता चलने लगी है? अब ये बताइए, कह रहा है अब सीता चलने लगी है, बताइए क्या हो जाएगा। चलिए तो चलिए चलने लगी है, देखो कह रहा है अब सीता चलने लगी है, अब मतलब ये हुआ कि अब स्टार्टिंग हो गई है, आरंभ हो चुका है। तो यहां पर हो जाएगा आरंभ घोतक पक्ष हो गया। यहां पर जो आपका बनेगा वो हो जाएगा आरंभ घोतक पक्ष बनेगा, याद रखिएगा। ठीक है, ये अभी चैप्टर की स्टार्टिंग है, याद रखिए ये चैप्टर की क्या है आपकी स्टार्टिंग है, तो परेशान मत होइए, पूरी क्लास देखिए पूरा, अगर दिमाग में ना घुस जाए तब बताइएगा। ठीक है, पूरी क्लास देखिए, हर एक क्वेश्चन आपको समझ में आ जाएंगे। चलिए यहां पर दूसरा पॉइंट आपसे यहां पर दिया गया है, कह रहा है प्रश्न में चार विकल्प हैं, यहां पर आपको सही भेद बताना है कि जरा मेरी सहायता कीजिए सेवन नंबर में। अब आप बताइए जरा मेरी सहायता करिए, यहां पर क्या लगा सकते हैं? तो यहां पर देखिए आपका संदेह मतलब संदेह तो आपका है नहीं है, यहाँ संकेत भी नहीं है, तो जरा मेरी सहायता कीजिए, यहां पर विघ्न मतलब क्या है कि आपको कोई बाधा आ गई है और आपकी सहायता के लिए कह रहे हैं, तो यहां पर आपका हो जाएगा विध्यर्थ, यहां पर आंसर बनेगा आपका डी नंबर। तो इसको नोट करिए डी नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि यदि उस विकल्प का चयन करना है, ठीक है, जो सही विकल्प आपको दिया हो क्रिया के भेद के आधार पर। रोहन चाय पीकर बैठ गया, रोहन चाय पीकर बैठ गया। अब चाय पीकर बैठ गया है मतलब क्रिया क्या हो गई है, पूरी हो गई। क्रिया क्या हो गई है यहां पर, पूरी हो गई है, मतलब ऑप्शन क्या होगा, बी नंबर आपका राइट हो जाएगा। मतलब स्टार्टिंग के जो आपके आठ से दस क्वेश्चन है वो कठिन है, आगे अब आपको आराम मिलेगा क्योंकि आप लोगों ने काल जरूर पढ़ा था लेकिन इसके पहले क्वेश्चन कम पढ़े थे। ठीक है, चलिए यहां पर क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित में से प्रेरणार्थक क्रिया कौन सी है। चलिए प्रेरणार्थक क्रिया यहाँ पर आपकी कौन सी हो जाएगी, यहाँ पर आंसर आपका राइट आंसर क्या बनेगा, तो देखो यहाँ पर दिया है चलना, उड़ना, उड़ना, लेकिन दिलाना जो आपका है यहाँ पर पता है कि कहीं ना कहीं दिलाना में क्या हो रहा है, प्रेरणार्थक पर आ रहा है। क्रियाएं जो आपकी होती है प्रेरणार्थक क्रिया दो प्रकार की होती है, प्रथम प्रेरणार्थक और द्वितीय प्रेरणार्थक। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि वह शाम को घर जाएगा, वाक्य में वृत्ति का अर्थ कौन सा हो जाएगा, मतलब वह शाम को घर जाएगा दस नंबर में, तो यहां पर हो जाएगा निश्चय है कि वो घर जाएगा। क्या वो वो शाम को घर जाएगा, मतलब निश्चय है कि वो घर जाएगा। ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर है, राइट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि वह भोजन बनाता है, वह भोजन बनाता है। अब यहां पर क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पर भोजन बनाता है तो होता है आवृत्ति मूलक होता है। क्या होता है, आवृत्ति मूलक होता है। नोट करिए, इसका ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि क्रिया के जिस रूप से क्रिया निष्पादन के समय का ज्ञान हो उसे क्या कहते हैं। क्रिया के जिस रूप से क्रिया निष्पादन के समय का ज्ञान हो उसे क्या कहते हैं, तो ऑप्शन हो जाएगा आपका ये काल होता है। क्या यहाँ पर काल हो जाएगा, ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका ए नंबर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि जिस क्रिया से कि जिस क्रिया से संचालित व्यापार का फल कर्ता को छोड़कर कर्म पर पड़ता है उसमें से कौन सी क्रिया होता है। मतलब कोई भी अगर कार्य चल रहा है और फल कर्ता पर ना पड़े, आपकी कर्म पर पड़ता है, तब कौन सी क्रिया पड़ती है। यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? तो आपका हो जाएगा कौन सा भी सकर्मक क्रिया। क्या बनेगा? सकर्मक क्रिया बनेगा। ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर, सकर्मक हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि क्रिया के मूल रूप को क्या कहते हैं। देखो कई टॉपिक आपके मिक्स हैं, क्रिया भी आपको मिलेगी, इसमें क्रिया वाले क्वेश्चन भी मिलेंगे और इसी के बाद आपके काल वाले भी क्वेश्चन मिलेंगे, मतलब हर प्रकार के क्वेश्चन मिलेंगे, परेशान मत होइएगा क्योंकि हर एक टॉपिक आपको यहाँ पर क्रम से मिलेंगे। तो क्रिया के मूल रूप को क्या कहते हैं? तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी नंबर धातु होता है। क्या धातु? ऑप्शन बने आपका डी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि राम सो रहा है, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? राम सो रहा है, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? तो आप बताइए, हमने बताया था कि जो सोना क्रिया है, क्या आप इस पर एक क्वेश्चन करना है। क्या करना है? एक क्वेश्चन करना है कि राम, जैसे मान लो क्या, क्या सोता है, अगर हम क्रिया पर क्वेश्चन करें क्या सोता है, क्या क्या सोता है, तो आप कहेंगे क्या सोता है मतलब, मतलब क्या, ये क्या हुआ, मतलब नहीं समझ में नहीं आया। अगर हम बोले क्या लिखता है, अगर बोले कि राम लिखता है तो आप कहेंगे, हम बोलेंगे क्या लिखता है, तो आप कहेंगे कुछ ना कुछ तो लिख रहा होगा, अर्थात उसमें एक कर्म का मिल रहा है, लेकिन सोने में कोई कर्म है क्या? नहीं है। मतलब आपका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, ये हो जाएगा अकर्मक क्रिया है। याद रखिए सोना, रोना, दौड़ना, ये सब क्या होती है? अकर्मक क्रिया होती है, बिना कर्म के ही क्रिया पूरी हो जाती है, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन दिया है कि निम्नलिखित निम्नलिखित में से प्रेरणार्थक क्रिया कौन सी है। चलिए निम्नलिखित में से प्रेरणार्थक क्रिया आपकी कौन सी है सोलह नंबर में, तो यहाँ पर देखिए गिराना जो आपका देखो दिया गया है, आंसर क्या बनेगा? ए नंबर हो जाएगा गिराना, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, यहाँ पर देखो चाहे वीडियो एग्जाम हो, चाहे लेखपाल हो, चाहे फारेस्ट गार्ड हो, सबके क्वेश्चन मिलेंगे, याद रखिएगा। कह रहा है क्रियार्थक संज्ञा सदा किस रूप में रहती है? क्रियार्थक संज्ञा सदा किस रूप में रहती है? तो ये रहती है आपकी हमेशा एक वचन और पुल्लिंग में। कैसी? क्रियार्थक संज्ञा किस रूप में? एक वचन और पुल्लिंग में रहती है, याद रखिए। इसको ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि कौन सा संयुक्त क्रिया का भेद नहीं है? कौन सा संयुक्त क्रिया का भेद नहीं है? यहाँ पर आंसर लॉक करना है। तो चलिए यहाँ पर अठारह का जवाब दीजिएगा। तो देखो भाई यहाँ पर अवकाश बोधक होगा, नित्याबोधक होगा, निश्चय बोधक होगा, लेकिन नाम बोधक क्रिया ये संयुक्त क्रिया का भेद आपका नहीं है, तो इसका ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से सकर्मक क्रिया क्या है? चलिए मुस्कुराना, क्या मुस्कुराता है? कुछ नहीं पता है, ठीक है। क्या सोता है? नहीं पता है। क्या चलता है? नहीं पता है। क्या लिखता है? जी हाँ पता है, कुछ ना लिख रहा होगा, है ना। मतलब आंसर क्या होगा? बी नंबर, कुछ ना कुछ तो लिख रहा है, मतलब आपका जवाब हो जाएगा बी नंबर है, सकर्मक क्रिया लिखना हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है हथियाना चिकनाना किस प्रकार की क्रिया है? तो हाथ से हथियाना और चा से चिकनाना, है ना। मतलब यहाँ पर बीस का आंसर अगर बनेगा वो हो जाएगा नाम धातु क्रिया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हाथ, जो हाथ आपका है, जैसे हाथ हो गया और हाथ हो गया, चल चलना हो गया, तो ये क्या होगी? नाम धातु क्रिया होती है, तो इसका ऑप्शन डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है दो प्राणियों तथा वस्तुओं के बीच तुलना की जाती है तो क्रिया किस रूप में दिखाई पड़ती है? देखो इसके पहले वाला जो चैप्टर था जिसमें से विशेषण हमने आपको पढ़ाया था, वहां पर बताया था दो की अगर बात करते हैं और वस्तुओं के बीच तुलना की जाती है, यहाँ पर हो जाता है तो।
लेकिन अगर दो से ज्यादा हो जाए, तीन से अधिक तक हो जाए, तब क्या होती है, माँ हो जाता है, अर्थात आपका उत्तमावस्था हो जाता है। तो इसका ऑप्शन क्या बनेगा, बी नंबर आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से प्रेरणार्थक क्रिया आपकी कौन सी है। यहाँ पर देखो दिया है जगाना, है ना, तो इसका मतलब आपका ए ही नंबर आपका हो जाएगा जगाना। क्यों, चलना, पढ़ना, ये बदलना, ये क्या है, ये आपकी क्रिया है, लेकिन ये प्रेरणार्थक क्रिया नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर, जगाना प्रेरणार्थक क्रिया है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि बालक इस पुस्तकालय में पढ़ता पढ़ रहा है, वाक्य में जो क्रिया है वो आपकी कैसी है। चलिए तेईस नंबर में यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा। चलिए बालक इस पुस्तकालय पुस्तकालय में पढ़ रहा है, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या हो गया, पुस्तकालय एक प्रकार का क्या हो गया आपका कर्म हो गया। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, सकर्मक क्रिया है। क्या है, तो क्रिया जो है वो आपकी सकर्मक हो जाएगा, बी नंबर। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि वह पढ़ता तो सफल होता, क्या वह पढ़ता तो सफल होता, लेकिन भैया उसने पढ़ाई ही नहीं किया है तो क्या होगा, उसने तो एडमिट कार्ड का इंतजार किया था और एडमिट कार्ड इंतजार करने से पढ़ाई नहीं हो सकती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर याद रखिए आपका आंसर क्या होगा, यहाँ पर मिल रहा है क्या, संकेत मिल रहा है कि वह पढ़ता तो लेखपाल जरूर बनता, लेकिन भैया जब एडमिट कार्ड का इंतजार किया है तो कहां से बन जाएगा वो लेखपाल, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि जिस क्रिया के व्यापार का फल कर्ता पर पड़े उसमें से कौन सी क्रिया होती है। जब कर्ता पर पड़ता है तब बताइए क्या होता है, तब यहां पर होता है आपका क्या, यहां पर देखो दिया गया है आपका आंसर। अगर इस क्वेश्चन को अगर सही कर ले गए तो हम समझेंगे कि आप लोग कम से कम इस चैप्टर का कुछ ना कुछ निचोड़ जान गए हैं। देखते हैं कितने लोग यहां पर सही जवाब देंगे। 25 नंबर जल्दी से जवाब दीजिए और सभी लोग जवाब दीजिए ताकि हम समझ पाए कि कितने लोग यहां पर इस क्वेश्चन को समझ पा रहे हैं। चलिए यहां पर देख सकते हैं काफी लोग जवाब दे रहे हैं आपका ए नंबर, बी नंबर, और थोड़ा सा प्रयास करिए। चलिए ए नंबर दे रहे हैं कुछ लोग तो दे रहे हैं ए नंबर, चलिए डी नंबर दे रहे हैं, मतलब कि अगले क्वेश्चन में भाग रहे हैं, लेकिन जो क्वेश्चन हम पूछ रहे हैं उस क्वेश्चन को कोई जवाब दे नहीं रहा है। अगला क्वेश्चन सरल है इसलिए दूसरे क्वेश्चन पर फोकस फोकस कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि अगर आपसे गलती हो रही तो उसको हम समझाने का प्रयास करें। हमने आपको हमेशा बताया है कि जब आपको गलती होती है अपनी गलती छुपाना नहीं चाहिए, बताना चाहिए, क्योंकि आपकी गलती होगी तो उस पर हम समय देंगे, बताएंगे। लेकिन अगर आप लोगों हम सोचेंगे आप लोग तो बड़े हैवी ड्राइवर हो तो भी हमको क्या जरूरी है आपको, तो फिर हम तो लगातार आगे बढ़ते रहेंगे कि नहीं बढ़ते रहेंगे, है कि नहीं। चलिए देखो यहाँ पर जो आपका आंसर बनेगा वो ए हो जाएगा, अकर्मक क्रिया होगी। कैसे होगी, कैसे होगी, जैसे आपका हो गया राम सोता है, क्या राम सोता है, राम सोता है। अब यहां पर देखो दिया है, अगर एक क्वेश्चन और दे दें, राम राम पत्र पत्र पढ़ता है, राम पत्र पढ़ता है। इस क्वेश्चन में कह रहा है कि जिस क्रिया के व्यापार का फल कर्ता पर पड़े, जैसे यहां पर हम बोले क्या सोता है तो आप कहोगे राम सोता है, है ना, है ना, पूछे ना कि क्या सोता है तो आप कहोगे सर जी राम सोता है, मतलब कर्ता पर आ गया कि नहीं आ गया, कर्म तो बीच आया नहीं है। जब कर्म बीच में नहीं आया इसका मतलब ये क्या हुआ, ये अकर्मक क्रिया। क्यों? क्योंकि सोना क्या है, एक अकर्मक क्रिया हो गया है, कर्म से लेना देना नहीं और, और आपका काम भी बन गया, मतलब कर्म को लेना नहीं पड़ा और आपका काम बन जाए, वो होता है अकर्मक क्रिया होती है। लेकिन लेकिन अगर मान लो कर्म हो, जैसे कि यहाँ पर है राम पत्र पढ़ता है, तो हम पूछे कि क्या पढ़ता है तो आप कहोगे कि सर वो पत्र पढ़ रहा है। ये तो नहीं कहोगे राम पढ़ रहा है, ये नहीं कहोगे। हम आपसे पूछे कि क्या पढ़ता है तो आप कहोगे सर पत्र पढ़ रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब है ये क्या हो गया, कर्म हो गया।
जब क्रिया कर्म पर जाए तब वो आपका होता है कर्मवाच्य। उम्मीद है दोनों पॉइंट आप समझ गए होंगे। समझ गए? आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है। कह रहा आपसे आकाश में तारे निकलते हैं, वाक्य में क्रिया का पक्ष क्या है? आकाश में तारे निकलते हैं, ये क्रिया का जो पक्ष है वो आपका कौन सा है? तो क्रिया वाला टॉपिक जरूर पड़ेगा। यहाँ पर आपका होता है आवृत्ति मूलक स्थिति होती है। क्या आवृत्ति मूलक स्थिति होती है? यहाँ पर आंसर जो बनेगा वो आपका डी हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन दिया गया है कि अपूर्ण क्रिया के, अब ये आपको इतनी जल्दी समझ में नहीं आएगा, क्यों? क्योंकि आपने इसकी थ्योरी पढ़ी नहीं है। जब पूरी तरीके से क्रिया की थ्योरी पढ़ लोगे तो आपको हर चीज आ जाएगा कि आवृत्ति क्या होता है, निरंतर क्या हो जाता है, अभ्यास क्या होता है, ये आप समझ जाओगे। ठीक है, और थ्योरी पढ़ाएंगे तो आपको नींद आती है, तो हम क्या करें भैया, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करिए, जब आपको समस्या आएगी तो ऑटोमेटिक ढूंढोगे कि ये कहां से आ गया, वो कहां से आ गया। ठीक है, चलिए कह रहा है अपूर्ण क्रिया के लिए जो संज्ञा अथवा विशेषण शब्द प्रयुक्त हो उसे क्या कहते हैं? अपूर्ण क्रिया के लिए जो संज्ञा अथवा विशेषण प्रयुक्त होता है उन्हें क्या कहते हैं? तो 27 का ऑप्शन ए हो जाएगा आपका पूरक कहते हैं। थ्योरी है आपकी, नोट करिएगा कि अपूर्ण क्रिया के लिए जो संज्ञा अथवा विशेषण शब्द प्रयुक्त होते हैं उन्हें पूरक कहा जाता है। इसका ऑप्शन मैंने आपका ए नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि किसान अपनी गाय और बैलों को ले जा रहा है, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? चलिए यहां पर जवाब दीजिए 28 नंबर में, क्या आपसे किसान अपनी गाय और बैलों को ले जा रहा है, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? तो कौन सी क्रिया होगी आपकी? सकर्मक क्रिया, क्योंकि दोनों पॉइंट एक साथ आपको दे दिया है। दोनों पॉइंट क्या है, एक साथ दे दिया है, गाय और बैल। ठीक है, गाय और बैल एक साथ दे दिया, अर्थात ये क्या हो गया, यहाँ पर कर्म हो गया, तो ऑप्शन क्या हो गया, ए नंबर आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया आपकी अकर्मक है? कौन सी क्रिया अकर्मक है? 29 नंबर जवाब दीजिएगा। बांधना, लूटना, पिसना और काटना। यहां पर बताइए क्या हो जाएगा, यहां पर जो आंसर बनेगा क्या हो जाएगा 29 नंबर में, कह रहा आपसे अकर्मक क्रिया कह रहा है। ठीक है, अकर्मक क्रिया, तो जैसे लूट रहा है तो किसी को लूटेगा, पीस रहा है तो पीस हो जाएगा, काटना तो कुछ ना कुछ तो काट रहा होगा। यहाँ पर दिया है बांधना, तो मान लो रो, रोहन बांध रहा है, कोई ना कहीं देखा जाए इसमें भी एक प्रकार से कंफ्यूजन है कि इसमें होगा कि नहीं होगा, लेकिन आंसर आपका हो जाएगा ए नंबर ही आपका होगा, इसका आंसर आपका ए नंबर ही होगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है, हाँ देखो हमने बताया था हंड्रेड परसेंट रूल किसी में लागू नहीं होता है हिंदी में, कोई भी रूल बना हो हंड्रेड परसेंट फॉलो नहीं होता है, तो एक आधे अपवाद मिलेंगे उनको नोट करते रहिएगा। अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर दिया गया है, कह रहा आपसे निम्नलिखित में से प्रेरणार्थक क्रिया आपकी कौन सी है? चलिए यहां पर बताइए कि प्रेरणार्थक क्रिया जो आपकी है वो कौन सी है? यहां पर आपका बुलवाना, क्या है बुलवाना, मतलब ऑप्शन ए नंबर आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहे हैं शिक्षक छात्र को हिंदी पढ़ाते हैं, इस वाक्य में किस प्रकार की क्रिया है? कह रहा आपसे इकतीस नंबर में देखिएगा, कह रहा आपसे शिक्षक छात्र को हिंदी पढ़ाते हैं, इस वाक्य में किस प्रकार की क्रिया है? चलिए देखो यहाँ पर देखो शिक्षक है, इसके बाद एक दिया गया है छात्र को, फिर आपको यहाँ पर दिया है हिंदी, छात्र को दिया है, इसके बाद हिंदी दिया है, तो ये दोनों क्या हो गए, कर्म हो गए। तो यहाँ पर हो जाएगा द्विकर्मक क्रिया, इसका आंसर बनेगा डी नंबर है, क्योंकि छात्र ये आपका कर्म बीच में आ गया और एक कर्म बीच में आ गया, तो आपको हो जाएगा द्विकर्मक क्रिया हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है, निम्नलिखित में से प्रेरणार्थक क्रिया आपकी कौन सी है? यहाँ पर जो प्रेरणार्थक क्रिया है वो आपकी कौन है? यहाँ पर आंसर जवाब दीजिए कि आपकी प्रेरणार्थक कह रहा आपसे खेल खिलाना, खिलना, कहना और दिखाना, तो बिल्कुल आंसर आपका कौन सा बनेगा बत्तीस नंबर में, यहाँ पर डी नंबर आपका हो जाएगा, क्योंकि पूछा गया है क्या आपसे प्रेरणार्थक क्रिया, तो आंसर आपका डी हो जाएगा, खिल खिलाना हो जाएगा। ठीक है, और सॉरी सीख लाना, सीख लाना हो जाएगा, सीख लाना। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है, तुम जाओ सो जाओ वाक्य में सोना क्या है? सोना क्या है यहाँ पर? तो सोना क्या है यहाँ पर आपका अकर्मक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सोना यहाँ पर अकर्मक हो जाएगा, तो ऑप्शन क्या बनेगा? ए नंबर इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है कि कुछ शब्द निम्नलिखित में से किस रूप में प्रयोग नहीं किया जा सकता है? कुछ शब्द का प्रयोग किसमें नहीं किया जा सकता है? तो देखिए यहाँ पर आपके क्रिया विशेषण में आप लोग कर सकते हैं, क्यों? ये कुछ कुछ शब्द हमने बताया था विशेषण में होता भी है, विशेषण आपका हो भी रहा है, संज्ञा में होगा लेकिन क्रिया में नहीं होता है। या देखिए इसका ऑप्शन बनेगा ये नंबर है कि कुछ शब्द का प्रयोग क्रिया में नहीं हो सकता है। आगे बढ़ते हैं, क्यों? वो कर रहा है ना तो काम पूरा हो रहा है, मतलब कह सकते हैं अगर वो मान लो दौड़ रहा है, क्रिया तो हो ही रही है, कुछ दौड़ रहा है कोई मतलब होगा क्या? कुछ दौड़ रहा है, कुछ दौड़ने का कोई मतलब नहीं होता है, तो क्रिया में इसका हम लोग प्रयोग नहीं करेंगे। आंसर आपका हो जाएगा ए नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि यदि उजड़ना अकर्मक क्रिया है तो इसकी सकर्मक क्रिया क्या होगा? उजड़ना अगर अकर्मक क्रिया है तो इसकी सकर्मक क्या होती है यहाँ पर पैंतीस नंबर में, तो हो जाएगा आपका उजाड़ना, जो कि ऑप्शन बनेगा यहाँ पर डी नंबर हो जाएगा। अच्छा, उजड़वाना क्या होता है? ये उजड़वाना क्या हो जाएगा यहाँ पर? तो देखो यहाँ पर उजड़वाना हो जाएगा सेकंड पदार्थ क्रिया। क्या हो जाएगा? सेकंड पदार्थ क्रिया है और ये प्रथम पदार्थ क्रिया है। हमने बताया था क्रिया जो आपकी होती है वो आपकी दो प्रकार की होती है, पदार्थक क्रिया दो प्रकार की, एक प्रथम पदार्थक एक द्वितीय पदार्थक। जैसे हमने आपको एक उदाहरण आपको कई बार बताया है, उससे जल्दी आप लोग समझ जाते हैं कि यहाँ पर आपके क्या हो गए, ये मान लीजिए एक बेटा है, है ना, क्या है भाई, बेटा है, और यहाँ पर यहाँ पर माता जी हैं, ठीक है, क्या है आपकी, ये माता जी इनकी हैं। और इसके बाद इस बेटे की शादी हो गई है, क्या हो गई, शादी हो गई है। पहले तो खाना बनाती थी कौन, माता जी बनाती थी, कौन, माता जी बनाती थी। तो यहाँ पर बेटा कहेगा कि माता जी आज चावल बनाना, क्या चावल बनाना, मतलब माता जी ही बनाएँगी। अब बेटे की कर दी गई शादी, अब बेटे की हो गई शादी, तो बेटे ने कहा माता जी से कि माता जी आज खाने में चावल बनवाना, बनवाना, तो अब बताएँगे बनाएँगी कौन, इनकी बीवी जी, जो हाथ में लगाई थी, वो क्या बोलते हैं ना, नखूनी छूट ना पाए। अब इनका काम आ गया है तो इनकी जो बीबी हैं वो बनाएँगी, बेटा की बीबी बनाएँगी, आप चावल बनवाएँगी। तो डायरेक्ट माता से कहते हैं तो प्रथम हो गया। जब क्या हो गया, माता के द्वारा फिर कहा गया किसको, बहू को, तब ये हो गई द्वितीय पदार्थक क्रिया हो गया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया है, यदि ओढ़ना अकर्मक क्रिया है तो इसकी प्रथम पदार्थक क्या होगी? तो चलिए देखो दूसरी एक पहचान और होती है, अगर आना आ जाए, क्या आना आ जाता है तो ये प्रथम होती है, और अगर वाना आ जाए, वाना आ जाए तो ये द्वितीय पदार्थक होती है। पूछा गया प्रथम पदार्थक, अब बताइए छत्तीस का ऑप्शन क्या होगा? तो छत्तीस का ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका दिया गया है आपका उड़ाना, ठीक है, उड़वाना और उड़वाना, तो इसका मतलब ए नंबर आपका हो जाएगा, क्या हो जाएगा आपका, ए नंबर हो जाएगा, क्योंकि प्रथम पूछा हमने बताया आना जो होता है वो इसमें होगा, और अगर यहाँ पर उड़वाना, उड़वाना क्या हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा। तो पहचान आपको मिल गई कि नहीं मिल गई, मिल गई। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित प्रश्न में वाक्य की संरचना के आधार पर उसके भेद बताना है। यहाँ पर दिया है यदि दीवार रंगने, रवि दीवार रंगने लगा, रवि दीवार रंगने लगा सैंतीस नंबर में, तो यहाँ पर आंसर क्या हो सकता है सैंतीस नंबर में। चलिए तो देखो यहाँ पर दिया गया है रवि दीवार, रवि एक कर्ता हो गया, दीवार यहाँ पर क्या हो गया, कर्म हो गया, क्या हो गया, कर्म हो गया। यहाँ पर रंगना क्या हो गया, रंगना यहाँ पर हो गई, क्रिया हो गई, क्या हो गई, क्रिया। यहाँ पर ये हो गई सहायक क्रिया। तो ये जो लगा है तो ये भी एक तो क्रिया, ये भी एक क्रिया है कि नहीं है, लगा अर्थात ये भी एक क्रिया है, तो इसमें दो क्रिया हैं, इसे बोलेंगे संयुक्त क्रिया। इसका आंसर बनेगा ए नंबर है, ये संयुक्त क्रिया है, याद रखिए, जिसका ऑप्शन बना है ए नंबर है, राइट हो जाएगा, संयुक्त क्रिया हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है। चलिए अड़तीस नंबर का जवाब दीजिए, सकर्मक क्रिया इनमें से क्या हो जाएगा। देखो यहाँ पर दिया गया है सूरज उग रहा है, ठीक है, चिड़िया उड़ रही है, काशिक हंस रहा है और सीता वीणा बजा रही है। चलिए अगर हम आपसे पूछे तो आप क्या कहोगे, तो यहाँ पर देखो दिया गया है, यहाँ पर देखो सब ऊपर, अच्छा सब बाउंस हो रहा है, बाउंस होगा क्यों, क्योंकि जब थ्योरी पढ़ाते हैं तो कोई नहीं पढ़ता है, थ्योरी पढ़ाते हैं तो कोई नहीं पढ़ता है, क्योंकि उनको लगता है कि क्रिया क्या होती है, सीधे सीधे सीधा सीधा बच्चा दौड़ रहा है, क्रिया हो गई, सकर्मक क्रिया अकर्मक क्रिया रट लिया हो गई, लेकिन क्रिया इतना छोटा चैप्टर नहीं है, क्रिया में अच्छे अच्छे क्रिया कर क्रियाक्रम छूट जाते हैं, तब ये टॉपिक पूरा पूरा क्रिया, क्रिया वाला कंप्लीट होता है, ठीक है। तो जब चैप्टर को पूरी तरीके से क्रियाक्रम कर दोगे तब ये तैयार होगा, ऐसे तैयार नहीं होगा, ये चैप्टर इतना आसान नहीं है, याद रखिएगा, ठीक है। जितना लोग सोचा करते हैं कि चलो क्वेश्चन पढ़ लेंगे हो जाएगा, जब सामने आती है और एक नंबर से सिलेक्शन छूटता है ना, जब एक नंबर से सिलेक्शन छूटता है ना, उसको फिर पता चल जाता है कि नहीं वास्तविक में मेहनत होती क्या है, है ना। वो भी वो तुम एडमिट कार्ड का इंतजार करने वाले मेहनत का नहीं जानते भाई, वो कहते हैं अरे यार चार दिन मेहनत किया था, साठ का मेरिट गई, अट्ठावन नंबर आ गया, बहुत बढ़िया नंबर आ गया यार, क्या दिक्कत है। लेकिन जो मेहनत किया होगा उसके अगर अट्ठावन नंबर आए तो वो कहेगा यार थोड़ी सी मेरी गलती रह गई है, वही दो, दो नंबर की गलती रह गई है, अगर वो गलती ना होती तो आज मैं सिलेक्शन पा जाता। तो एडमिट कार्ड वाले मेहनत नहीं समझते हैं, क्योंकि वो दो दिन मेहनत करते हैं, उनके लिए बहुत है नंबर, और दूसरे से कंपेयर करेंगे अपने पड़ोसी से, अरे यार तुम तो रात दिन मेहनत करते रहे हो, क्या नंबर लेके आए हो, हम तो अट्ठावन नंबर लेके आए, मात्र दो दिन पढ़ाई किए हैं। ऐसा होता है, है कि नहीं। चलिए तो चलिए बताइए, देखो यहाँ पर दिया गया उग रहा है, अगर हम आपसे पूछे, कह रहा है सकर्मक क्रिया दे रहा है, कह रहा है क्या उग रहा है, तो आप कहोगे सर सूरज उग रहा है। क्या कहेंगे, कहेंगे कि हम बोलें कि क्या उग रहा है, तो आप कहोगे सूरज उग रहा है। तो ये सूरज क्या है, यहाँ पर एक प्रकार का कर्ता होगा कि नहीं हो गया। अब जब कर्ता पर डायरेक्ट फोकस हो जाए वो क्या होती है, अकर्मक क्रिया होती है, ना कि आपकी सकर्मक होती है। इसका मतलब ये क्या हो गया, अकर्मक हो गया। यहाँ पर उड़ रही है, अगर आप पूछे क्या उड़ती तो आप कहोगे चिड़िया उड़ती है, है ना, आप कहोगे चिड़िया उड़ती है। और अगर चिड़िया उड़ाओगे तो भाई चिड़िया तो क्या हो गया, कर्ता हो गया, कर्ता तो उड़ के चले गए, बताइए कर्म कोई मिला क्या, इनमें कोई कर्म मिला क्या, नहीं कर्म मिला है, तो ये क्या हो जाएगी, अकर्मक क्रिया, ये भी हो जाएगा। अब यहाँ पर हम पूछे कि क्या हंस रही है, तो आप कहोगे काशिक हंस रहा है, तो ये बताइए ये क्या है, आपका कर्ता है। और जब कर्ता पर फोकस होता है तो ये होता है क्या, आपका यहाँ पर अकर्मक हो जाएगा, क्योंकि कर्म तो मिला नहीं है। अब यहाँ पर देखिए क्या बजा रही है, अर्थात यहाँ पर क्या बजा रही है, वीणा बजा रही है। वीणा क्या हो गया, यहाँ पर कर्म हो गया, वीणा क्या हो गया, कर्म। अब आप कहिए कि कर्म मिला कि नहीं, अर्थात कर्म के साथ क्रिया पूरी हो रही है, तो ये हो जाएगा सकर्मक क्रिया। समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर जो ऑप्शन डी दिया है ये यहाँ पर क्या है, आपका सकर्मक है, और अदर तीनों जो आपके थे अकर्मक थे। समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, निम्नलिखित प्रश्न में वाक्य के संरचना के आधार पर उसका भेद बताइए। अनु ने देखकर निबंध लिखा, मतलब अनु क्या है, यहाँ पर नकलची है। अनु क्या है भाई, नकलची है, नकल करती है तभी ये लिख पाती है। तो चलिए, अनु ने देखकर निबंध लिखा है, उनतालीस का जवाब दीजिए क्या हो सकता है। तो चलिए, अनु ने देखकर निबंध लिखा, अब यहाँ पर नाम धातु तो आपका है नहीं है, तो बनेगा क्या यहाँ पर पूर्वकालिक क्रिया, क्योंकि जब चैप्टर स्टार्ट हुआ था तो एक क्वेश्चन यही था कि जब एक क्रिया पूरी हो जाए और इसके बाद दूसरी क्रिया होने लगे तो उसे कहेंगे क्या, यहाँ पर पूर्वकालिक क्रिया कहेंगे। तो अनु ने पहले क्या किया, नकल चेप लिया और नकल चेपने के बाद खुद लिखने लगी, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर पूर्वकालिक हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आंसर बनेगा आपका ए नंबर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है जागना मूल रूप से क्रिया का प्रथम पदार्थक बताइए क्या हो जाएगा। देखो जागना है और इसका प्रथम क्या बनेगा, यहाँ पर आपका चालीस नंबर का बन जाएगा जगाना, क्योंकि हमने बताया था आना जो होता है आना वो होता है प्रथम, और अगर वाना हो जाता तो वो हो जाता सेकंड हो जाता, तो इसका ऑप्शन बनेगा बी नंबर हो जाएगा। ठीक है, और सी नंबर लगा रहे हो, सी कैसे हो जाएगा, अभी हमने बताया था कि वाना जो आपका होता है वाना वो सेकंड होता है, अपने मन से लगा सकते हो, बिल्कुल छोटा है और ये नहीं समझ सकते हो तो मैथ कैसे समझोगे, हमारे तो ये नहीं समझ में आता। चलिए, किसी कार्य का करने या होने का बोध कराने वाले शब्द क्या कहलाते हैं, इकतालीस नंबर में यहाँ पर आंसर आपका सी हो जाएगा, क्रिया हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन दिया गया है कि क्रिया का मूल रूप क्या होता है, तो क्रिया का मूल रूप होता है क्या, धातु होता है, ऑप्शन क्या बनेगा, बी नंबर आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है धातु कहते हैं, तो धातु किसे कहते हैं, यहाँ पर आंसर बताइए धातु, तो धातु क्या हो जाएगा, क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है माँ ने पिताजी से सामान मंगवाया, मंगवाया, चलिए माँ ने पिताजी से सामान मंगवाया, आप चवालीस का ऑप्शन दीजिए, आपका आंसर यहाँ पर राइट क्या हो जाएगा चवालीस नंबर में। चलिए यहाँ पर जवाब दीजिएगा, तो क्या है भाई, प्रेरणार्थक क्रिया है कि नहीं है, प्रेरणार्थक क्रिया जो कि ऑप्शन मिल गया है, ये नंबर आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर दिया गया है कि मोहन पिताजी को पत्र लिख रहा है, मोहन पिताजी को पत्र लिख रहा है, वाक्य में क्रिया का भेद प्रयुक्त हुआ है, रिक्त स्थान आपको भरना है। तो बताइए यहाँ पर आपका पैंतालीस का ऑप्शन क्या होगा, तो यहाँ पर देखिए मोहन पिताजी को पत्र लिख रहा है, मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पर सकर्मक क्रिया, ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर। हाँ, कुछ में क्या होता है आपको लगता है कि नहीं इसमें दो कर्म है, मान लो पिताजी हो गए और ये भी हो गए, तो आप ही बताइए कि कोई ऑप्शन दिया है क्या ना, तो ये टॉपिक होता है ऑप्शन के अनुसार आपका लगाना होता है। कहीं पर दो कर्म दिए हैं ऑप्शन के अनुसार तो आपको दो कर्म के हिसाब से बताना है, जहां एक कर्म दिया है और ऑप्शन आपका एक ही कर्म दिया है तो आपको एक ही लगाना है। मतलब क्या होता है कि हिंदी में एक टॉपिक ऑप्शन के अनुसार लिए जाते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, क्योंकि एक टॉपिक से हम एक क्वेश्चन में संज्ञा पूछेगा तो हम संज्ञा बताएंगे, सर्वनाम पूछेगा तो इसको हम सर्वनाम कहेंगे, विशेषण पूछेगा तो हम विशेषण बताएंगे, जो ऑप्शन कहता है वही हम पूछेंगे कि नहीं। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, मैं खाता हूं कर्मवाच्य बताइए, मैं खाता हूं इसमें कर्मवाच्य बताइए भाई क्या हो जाएगा छियालीस नंबर में, मैं खाता हूं इसमें कर्मवाच्य क्या हो सकता है। चलिए तो कह रहा है मुझसे खाया जाता है, क्या मुझसे खाया जाता है, बड़ा प्रेशर दिया जा रहा है, बहुत मजबूरी में खा रहा है, बहुत मजबूरी में हो रहा है। जैसे जब मजबूरी मान लो मुझसे पत्र लिखा जाता है, है ना, मुझसे खाना खाया जाता है। मतलब यहाँ पर जो ऑप्शन कौन सा ए नंबर हो जाएगा, मुझसे खाया जाता है। यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये आपका कर्मवाच्य, क्योंकि फोकस हुआ है किस पर, आपकी कर्म पर, अर्थात यहाँ पर इसमें, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है कि पंछी पानी पीते हैं, इसका कर्मवाच्य बताइए क्या हो जाएगा। पंछी पानी पीते हैं, इसका कर्मवाच्य क्या हो सकता है। देखिए सैंतालीस वाले में बन जाएगा कि पंछियों से पानी पिया जाता है ना, पंछियों से पानी पिया जाता है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर आपका हो जाएगा, ठीक है। अच्छा सर जी जरा समझा दीजिए। चलिए चलिए हम इसको समझा देते हैं भाई कर्मवाच्य और कृत्यवाच्य, क्योंकि बहुत लोग पूछा करते हैं भाई कर्मवाच्य क्या है, कृत्यवाच्य क्या है। चलिए रामू, रामू खाना खाता है, रामू खाना खाता है, तो अब इसमें पूछेगा कि रामू खाना खाता है तो फोकस हम किस पर करेंगे, रामू पर फोकस हुआ है कि नहीं हुआ है। लेकिन अगर ये पूछा जाए कि रामू के द्वारा खाना खाया गया, तो बताइए रामू के द्वारा खाना बहुत जबरदस्ती में किया गया, खाने पर फोकस आया कि नहीं आया है। जब खाने पर फोकस आया है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ये कर्मवाच्य हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है यहाँ पर आ, इसका जो आपका जो सैंतालीस नंबर है, सैंतालीस का ऑप्शन क्या बनेगा, ए नंबर हो जाएगा, पंछियों से पानी पिया जाता है, ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर। अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर दिया गया है कि सही कर्मवाच्य वाला आपको बताना है, सही कर्मवाच्य क्या हो जाएगा। चलिए आप लोग जिनको समझ में नहीं आया इस क्वेश्चन को जवाब दीजिए तो आपको समझ में आ जाएगा। अगर इसका जवाब दे गए तो समझ में आ गया, नहीं तो नहीं समझ में आया। चलिए यहाँ पर देखिए सही कर्मवाच्य पूछा गया है अड़तालीस नंबर में। <laughs> चलिए अड़तालीस नंबर है, तो अड़तालीस का ऑप्शन देखिए यहाँ पर आंसर हो जाएगा सी नंबर है। भाई देखो रोगी से चला जाता है, पिता से खाना नहीं, तो नहीं तो भाव हो जाएगा। भाई से खाया जाता है, बहन से पढ़ी जाती है, बहन से पढ़ी जाती है। देखो यहाँ पर जो ऑप्शन सी वाला है, भाई से खाया जाता है, भाई से खाया जाता है, सी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य कर्मवाच्य दर्शाता है, कौन सा वाक्य कर्मवाच्य दर्शाता है उनचास नंबर में। अब इसमें कर्म कौन सा दिया है, तो देखो यहाँ पर दिया गया है कौन सा, मजदूरों द्वारा पेड़ काटा गया, द्वारा लग गया है, द्वारा जब लग जाए अर्थात यहाँ पर द्वारा ही कर्म को हो जाता है, तो ऑप्शन हो जाए आपका बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य भाववाच्य दर्शाता है, आपको जवाब देना है कौन सा वाक्य भाववाच्य दर्शाता है। पचास नंबर का ऑप्शन क्या हो जाएगा, पचास का ऑप्शन हो जाएगा, यहाँ पर देखो दिया गया है आपका नहीं, और नहीं मतलब ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। अगला और लास्ट क्वेश्चन आज के लिए है, जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। फिर भी अगर आपको नहीं आता इस टॉपिक को आज पढ़ लीजिएगा, ठीक है। हमने टॉपिक आपका विशेष तौर पर इसका बेसिक वाला अपलोड भी है, तो उसको आप देखिएगा। सब लोग जिनको भी डाउट हुआ है सब लोग देखिएगा, किताब से पढ़िए, चाहे कहीं से भी देखिए, किसी भी यूट्यूब चैनल से देखिए, कहीं से भी पढ़िए, मगर लेकिन आप लोगों को तैयार करके कल आना है, याद रखिएगा। कह रहे निम्नलिखित में से कौन सा कृत्यवाच्य नहीं दर्शाता है, निम्नलिखित में से कौन कृत्यवाच्य नहीं दर्शाता है, इसका जवाब देना है। धन्यवाद।